राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के लिए आज का दिन काफी महत्वपूर्ण रहा। सेविका सहायिकाओं ने आज मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय परिसर में मुख्यमंत्री Hemant Soren का जोरदार स्वागत और अभिनंदन किया। इससे पहले सभी सेविका सहायिकाओं ने मोरहाबादी मैदान से नाचते गाते अबीर गुलाल उड़ाते सीएम आवास पहुंचे। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने उनका आभार स्वीकार करते हुए भरोसा दिलाया कि आगे भी न सिर्फ उनकी बल्कि राज्य के प्रत्येक नागरिक के समस्याओं का समाधान करते हुए सबके चेहरे पर मुस्कान लाने का प्रयास करेंगे। मुख्यमंत्री ने आंगनबाड़ी सेविका व सहायिकाओं को संबोधित करते हुए कहा कि आप लोगों का आशीर्वाद इसी तरह मिलता रहे, सुविधाओं के साथ साथ बोनस भी दिया जाएगा। वहीं नियमावली और बकाया मानदेय से जुड़े मुद्दे पर बहुत जल्द वह भी आप लोगों को मिलेगा। संबोधन के दौरान मुख्यमंत्री ने राज्य की बदहाली के लिए डबल इंजन की सरकार को जमकर कोसा और केंद्र को भी निशाने पर लिया। कहा कि बीस साल झारखंड में राज करने वाले वही लोग हैं जो गुजरात में भी राज कर रहे थे। गुजरात आज चांद पर पहुंच गया है और झारखंड गरीबी भुखमरी के कगार पर है। गौरतलब है कि आंगनबाड़ी राज्य सरकार द्वारा सेविका सहायिका चयन एवं मानदेय अन्य शर्तों सहित नियमावली दो हज़ार बाईस को स्वीकृति देने के लिए मुख्यमंत्री के प्रति जताया आभार।
यहाँ आए हुए पूरे राज्य के विभिन्न जिलों से आप सभी आंगनबाड़ी दीदियों को एक बड़ा समूह बनाकर सरकार को धन्यवाद, आभार
बैठे बैठे इनको बैठिए ना, बैठ जाइए,
और अपना उत्साह व्यक्त करने के इस
बैठिए ना, बैठिए ना भैया, बैठिए।
कार्यक्रम में आप सब लोगों को मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं और धन्यवाद और जोहार।
उनको आप थोड़ा पीछे हो जाइए ना।
मैं कई आंगनबाड़ी महिला समूह के बीच में मैं गया था और उस समय जो आप लोगों की तकलीफ और आप लोगों की जो दुख थी, वो आपकी जो चेहरे में था, वो आपके चेहरे के साथ साथ आपके बच्चों में भी मुझे देखने को मिल रहा था। और मैं कह नहीं सकता कि वो पीड़ा मेरे लिए कितना तकलीफ। और आप लोगों के आशीर्वाद से उस पूरे राज्य के दौरा का ये परिणाम हुआ कि आज इस राज्य को एक दिशा देने के लिए, इस राज्य के हर वर्ग के लोगों के सुख दुख को, हर कर्मचारी के सुख दुख को समझने और उसे ठीक करने का मुझे जिम्मा मिला। सरकार बनने के बाद आप सबको मालूम है, हम लोग एक वैश्विक महामारी में फंस गए। एक ऐसा तूफान, समझ में नहीं आ रहा था कि अब आगे क्या होगा, लेकिन उस तूफान को भी हम लोगों ने झारखंड जैसे सबसे पिछड़े राज्य, जो इस राज्य को विगत बीस वर्षों में ऐसे लोगों ने दिशा देने का काम किया जो लोग गुजरात को भी दिशा दे रहे थे और झारखंड को भी दिशा दे रहे थे। लेकिन आप देखिए, आप समझिए कि आज गुजरात कहां चला गया और झारखंड कहां चला गया। क्यों ऐसा हुआ ये समझ से परे है। इससे स्पष्ट है कि यहां के जनमानस, यहां के लोगों के प्रति तत्कालीन सरकारों ने कभी भी आपको अपना परिवार का हिस्सा नहीं समझा, इस राज्य का हिस्सा नहीं समझा।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।